बच्चों, आज हम भारत के महान गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन के जीवन परिचय के बारे में जानेंगे। गणितीय आधार के बिना आकाश में उड़ान भरने से लेकर समुद्र की गहराई नापने, भौगोलिक पैमाइश करने या फिर चाँद और मंगल की सतह पर पहुँचने का स्वप्न साकार करना मुश्किल था। संख्याओं पर आधारित खोजों एवं विकास की बात होती है तो भारत की गणितीय परंपरा को शीर्ष पर रखा जाता है। भारत में हुई शून्य एवं दशमलव जैसी मूलभूत गणितीय खोजें इसका प्रमुख कारण मानी जाती हैं। इन मूलभूत खोजों ने गणित को ऐसा आधार प्रदान किया है जिसके आधार पर सभ्यताओं के विकास का क्रम निरंतर आगे बढ़ रहा है। ऐसे में भारतीय गणितज्ञों के योगदान को उत्सव के रूप में मनाया जाता है तो यह सर्वथा उपयुक्त है। विश्व प्रसिद्ध भारतीय गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन की याद में हर साल 22 दिसंबर को मनाया जाने वाला राष्ट्रीय गणित दिवस ऐसा ही उत्सव है, जो हमें भारतीय गणित की समृद्ध परंपरा का स्मरण कराता है। महान भारतीय गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन का जन्म 22 दिसंबर अठारह को इरोड, तमिलनाडु में एक वैष्णव ब्राह्मण परिवार में हुआ था। इनकी माता का नाम कोमलताम्मल तथा इनके पिता का नाम श्रीनिवास अयंगर था। बचपन में रामानुजन का बौद्धिक विकास सामान्य बालकों जैसा नहीं था। यह तीन वर्ष की आयु तक बोलना भी नहीं सीख पाए थे। रामानुजन ने दस वर्ष की आयु में प्राइमरी परीक्षा में पूरे ज़िले में सबसे अधिक अंक प्राप्त किया और आगे की शिक्षा के लिए टाउन हाई स्कूल गए। रामानुजन को प्रश्न पूछना बहुत पसंद था। उनके प्रश्न अध्यापकों को कई बार बहुत अटपटे लगते थे, जैसे कि संसार में पहला पुरुष कौन था? पृथ्वी व बादलों के बीच दूरी कितनी होती है? बचपन से ही इनकी अद्भुत विलक्षण प्रतिभा गणित के क्षेत्र में देखी गई। यह अद्भुत साम्य है कि प्राचीन भारतीय गणितज्ञों की भांति रामानुजन भी सीधे सूत्र प्रस्तुत कर देते थे। इनकी प्रतिभा से प्रभावित होकर कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के प्रोफेसर जी एच हार्डी ने इनको वहाँ आने की सारी औपचारिकताएँ तथा धन आदि की व्यवस्था पूरी की। 17 मार्च 1914 को रामानुजन लंदन के लिए रवाना हुए और वहाँ 27 फरवरी 1919 तक रहे। वहाँ पर प्रोफेसर हार्डी एवं प्रोफेसर लिटिलवुड के साथ कई विषयों पर शोध कार्य करते तथा परस्पर ज्ञान का आदान प्रदान करते थे। इनके ज्ञान की सहायता महानता के कारण 28 फरवरी 1918 को मात्र 30 वर्ष की आयु में ये एफआरएस हो गए तथा 13 अक्टूबर 1918 को ट्रिनिटी कॉलेज कैम्ब्रिज के फेलो से सम्मानित हुए।
जनवरी 1919 में उन्हें इंडियन मैथमेटिकल सोसाइटी द्वारा भी सम्मानित किया गया। प्रोफेसर हार्डी ने रामानुजन की तुलना यूरोप के महान गणितज्ञों आयलर, गॉस तथा याकोबी के साथ की। गणित के इतिहासकार हर्बर्ट टर्नबुल ने लिखा है, रामानुजन की गवेषणाओं से एक नए युग का सूत्रपात हुआ। इनकी अद्भुत प्रतिभा के दर्शन उस समय भी हुए जब बीमारी की अवस्था में अस्पताल में इन्हें देखने डॉक्टर हार्डी गए। संयोगवश जिस टैक्सी से प्रोफेसर हार्डी गए थे उसका नंबर सत्रह सौ उनतीस था। डॉक्टर हार्डी ने दुखी स्वर में कहा कि जिस टैक्सी से वे आए हैं उसका नंबर बड़ा ही अशुभ है, क्योंकि उसका गुणनफल तेरह है। तुरंत रामानुजन ने लेटे लेटे ही उत्तर दिया, यह तो सबसे छोटी संख्या है जिसे दो प्रकार के दो घन संख्याओं के योग के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। सत्रह सौ उनतीस को रामानुजन संख्या भी कहा जाता है। ऐसे महान गणितज्ञ एवं सरस्वती पुत्र का देहांतवास मात्र बत्तीस वर्ष की अल्पायु में 26 अप्रैल 1920 को हो गया तथा इनकी मृत्यु के लगभग सैंतीस वर्ष बाद इनकी तीन नोटबुकों की फोटोकॉपी का प्रथम संस्करण दो बड़ी जिल्दों में Tata Institute of Fundamental Research Mumbai द्वारा प्रकाशित किया गया। इसमें इनके द्वारा खोज किए चार हजार सूत्रों एवं प्रमेयों का संकलन है, जिस पर आज विश्व भर के गणितज्ञ खोजबीन में जुटे हुए हैं। इनकी प्रतिभा का एक उदाहरण है, इन्होंने वृत्त की परिधि एवं व्यास के अनुपात पाई के अधिक से अधिक शुद्ध मान प्राप्त करने के लिए जो सूत्र प्रस्तुत किए, उसके आधार पर आज सुपर कंप्यूटर पाई का शुद्ध मान दशमलव के लाखों स्थानों तक प्रस्तुत करने में सक्षम हो रहे हैं। रामानुजन के नोटबुकों की एक भव्य विरासत देश विदेश के अनेक शोधकर्ताओं और गणितज्ञों के लिए आगे आने वाले अनेक दशकों तक शोध का विषय रहेंगी तथा इन्हें गणितज्ञों का गणितज्ञ कहना कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी।